Hello friends, welcome to eduhubonlineclasses। मैं हूं जयंत। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ पटवार भर्ती के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। कल मैंने आपको बताया था कि कोर्ट के अंदर हियरिंग चल रही है, तो उसके लिए मैंने आपको कहा था दो पॉइंट्स हैं दोस्तों, दो पॉइंट है कौन-कौन से। पहला सबसे बड़ा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जो फोर्थ शिफ्ट के स्टूडेंट है लगभग उनके 10 से 15 नंबर कम हो रहे हैं, उसकी बात चल रही है। और दूसरा, जो नॉमिनेशन की जो प्रक्रिया बोर्ड के द्वारा अपनाई गई है वो सही नहीं है, ये बताया जा रहा है, उसमें कैलकुलेशन सही नहीं आई है और नॉमिनेशन की प्रक्रिया को ख़त्म करने की भी बात चल रही है। तो दोस्तों इस दो बातों पे कल हियरिंग हुई, आज भी हियरिंग थी। आज हियरिंग पे भी यही निष्कर्ष निकला है अभी तक कि हम जो है चेक करेंगे, यानी कि हाई कोर्ट क्रॉस चेक करवाना चाहती है रिजल्ट को एक बार, तो क्रॉस चेक होगा या नहीं होगा इस पे फाइनल अभी तक कोई डिसीजन आया नहीं है। 6 अप्रैल की हियरिंग होगी नेक्स्ट, उस हियरिंग में कुछ आपके फेवर में हो सकता है। किसके फेवर में? जो फोर्थ शिफ्ट में थे, जिनके बहुत नंबर कम हुए हैं, इस सिक्स्थ अप्रैल को आई थिंक हाई कोर्ट आपके बारे में कुछ अच्छा डिसीजन ले सकता है। तो दोस्तों अभी जो बात चल रही है उसके अकॉर्डिंग या तो आपका normalisation इस भर्ती से हटाया जाएगा, क्योंकि राजस्थान के लिए normalisation बहुत ही नया है और हो सकता है कि इसमें बोर्ड के द्वारा कुछ ना कुछ गलतियां कर दी गई है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि normalisation को हटा दिया जाए या फिर जो है कुछ नया अलाइनमेंट किया जाए। लेकिन दोस्तों ये मान के चलो कुछ भी अगर होता है तो आपका पटवार का रिजल्ट जो है वो दोबारा से आने के चांस बन रहे हैं, उसमें कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, कुछ ना कुछ उसके अंदर आपको अपडेट देखने को मिलेगा। तो मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूंगा मेरे साथ बने रहे। 6 अप्रैल को जैसे ही सुनवाई होती है मैं आपको अपडेट करूंगा कि किस तरीके का कोई भी अपडेट आता है। 6 अप्रैल की बात कही जा रही है, 6 अप्रैल को अब आपकी नेक्स्ट हियरिंग होगी, उसमें क्लियरेंस आ जाएगा आपके पास में कि किस तरीके से आगे की कार्रवाई होगी। दोस्तों thank you, have a nice day, bye bye.